नमस्कार दोस्तो फिर से एक नए वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है जी हाँ दोस्तो आप जो वीडियो में देख रहे हैं यह सर्पगंदा पोदे के फॉल है आज हम इस सर्पगंदा पोदे के फॉल के सहता से एडियों का दर्थ को कैसे ठीक कर सकते हैं और साथ में फटे रुए एडी को कैसे ठीक कर सकते हैं इसके बारे में हम आपको इस वीडियो में पूरा जानकारी देंगे तो दोस्तों वीडियो पूरा देखें सबसे पहले आपको सर्पगंदा पूर्दे का फल दस पंद्रा लेना है और उस फल को सिल बटे में पीस कर उसका पेस्ट बनाना है उसके बाद एक प्याज लेना है प्याज को भी सिल बटे में पीस कर उसका रस निकलना है उसके बाद प्याज के जो रस होता है सर्पगंदा फॉल के पेश्ट के साथ उसे मिक्स कर दो और साथ में एक चमच सरसो का ओय थोड़ा डाल के अच्छे से तीनों को मिक्स कर दो mix हो जाने के बाद उस pest को एडी में लगा के एडी में थोड़ा मालिस करने का अगर ऐसा करते हैं तो एडी दर्द में तूरंट रहत मिलता है शाथ में फटे हुए एडी को ठीक करने के लिए भी इस pest का इसतमाल जरूर करें तो दोस्तो जब भी एडियों का ऐसा समस्य आये तो इसका इस्तमल जरूर करें तो दोस्तो आज का ये जानकरी आपको अच्छा लगावतो हमारा यूटूब चनल जरूर सब्सकाइब करें